नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। हाई वाइब्रेशन में जाना चाहते हैं, अपने आप को हमेशा हाई वाइब्रेशन में रखना चाहते हैं ताकि मैनिफेस्टेशन आपका पावरफुल हो जाए, तो आज आपको एक ऐसा स्विच वर्ड दूंगा और एक ऐसी मुद्रा बताऊंगा जो आपको ना केवल हाई वाइब्रेशन में रखेगी आपकी ऊर्जा को, बल्कि और बहुत सारे यौगिक फायदे, बहुत सारे शारीरिक लाभ, आध्यात्मिक लाभ और आपको thyroid gland में बल, शक्ति देगा। आज का ये वीडियो आपके इतने काम आने वाला है कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि केवल अपने आप को हाई वाइब्रेशन में लेके जाने का कितना सारा बाय प्रोडक्ट आपको मिल सकता है, मिलता है। मेरे अपना अनुभव है जिसमें कई लोगों के साथ मैंने ये प्रयोग करने के बाद ये जो स्विच वर्ड है और ये जो मुद्रा है जिसे हम कहते हैं आकाश, आकाश ये स्विच वर्ड ही है और इस यही एक मुद्रा है जिसमें आप अपने मिडिल फिंगर, जिसमें आकाश तत्व होता है, उससे आप अपने अंगूठे मतलब अग्नि तत्व वाले उंगली से पुश करते हो, नाखून टच नहीं करना, और ध्यान के लिए एक मुद्रा बनाते हो जिसमें आप कोई भी एक आसन लगाते हो, चाहे वज्रासन हो, चाहे पद्मासन हो या कोई भी आसन, जैसे कि अर्ध सिद्धासन। हमेशा जैसे कि आप मुझे देखें मैं अर्ध सिद्धासन में बैठता हूँ, ये भी एक आसन ही है। या सिद्धासन जिसमें आप पूरी तरह से सिद्धासन में बैठते हैं। सिद्धासन में क्या होता है, आपका जो एड़ी होता है वो आपके गुदा द्वार यानी कि मूलाधार चक्र के नीचे स्थिर होता है, जिससे आप अपने गुदा द्वार को दबा के रखे होते हो। तो ऐसे आसन लगा करके आप आकाश तत्व का आकाश ये मुद्रा बनाते हैं। रीढ़ की हड्डी सीधी और आकाश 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 आकाश। देखा आपने, जितने बार जब मैं आकाश बोल रहा हूं उतने बार मैं इसे पुश कर रहा हूं। चलो अब तो आप ये जान गए, इस पर और चर्चा करेंगे। आप ये जान लीजिए इसके क्या-क्या शारीरिक लाभ हैं। थायराइड, पैराथायराइड, ये जो ग्लैंड है इसे ये शक्ति से भर देता है। जिन्हें भी थायराइड की दिक्कत है उससे ये अभ्यास कराना शुरू कर दो।
अपने आप thyroid gland हील होना शुरू हो जाएगा। सलाइवरी ग्लैंड्स जो होते हैं, जिसमें सलाइवा निकलने में कभी-कभी लोगों को दिक्कत होती है, ज़ुबान सूखने लगता है, मुंह सूखने लगता है, स्वाद अच्छे से नहीं आता, खाना अच्छे से नहीं पच रहा होता है, तब भी आप ये मुद्रा कराइए और ये स्विच वर्ड बुलवाइए। टॉन्सिल किसी का बढ़ा हुआ कभी-कभी होता है ना, ठंडे इलाके में गए हैं, कोई इन्फेक्शन हो गया, कोई बैक्टीरिया हो गया, टॉन्सिल बढ़ जाता है, आकाश मुद्रा बनाइए और आकाश चैंट कराइए। कितनी देर करना है बताऊंगा। और इसके कुछ फायदे समझिए। जो सबसे बड़ा फायदा है इसका ये है कि जब भी आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे होते हो तो वाइब्रेशन इंपॉर्टेंट है। बेटा जान लो, जब भी आप लो वाइब्रेशन में रहोगे ना, दुख, तकलीफ, चिंता, परेशानी ही आप अट्रैक्ट करोगे। हाँ, अपने आसपास कुछ भी नेगेटिविटी है उसे खींचोगे, अपने अपने तरफ खींचोगे, क्योंकि जब भी आप लो वाइब्रेशन होते हैं नेगेटिविटी अपने आप आपके तरफ खींची चली आती है। तो कभी भी खुद को हील करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी वाइब्रेशन को हाई कीजिए। तो हाई वाइब्रेशन को हाई करने के लिए या तो बेहद प्रसन्न होना आवश्यक है, आनंद में होना आवश्यक है, नृत्य करें, भजन करें, कीर्तन करें, राधे राधे, राम राम कीर्तन करें, हालेलुया, अल्लाह मौला, वाहे गुरु वाहे गुरु, जिस भी धर्म से आप हैं, नाचें कूदें, खुशहाल लोगों के साथ वाइब्रेशन शेयर करें तो वाइब्रेशन हाई होगा। अगर ऐसी व्यवस्था नहीं है तो आकाश मुद्रा बना करके अपनी वाइब्रेशन को हाई करें, जिससे आप सकारात्मक ऊर्जा को अपने तरफ खींचने लगेंगे, अट्रैक्ट करने लगेंगे। और जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं जीवन में, जो भी चीज़ आप प्राप्त करना चाहते हैं, जहाँ भी आप होना चाहते हैं, उसे अपने तरफ खींचेंगे। आकाश मतलब ब्रह्मांड, स्पेस। इंग्लिश में बोलने से ज़्यादा समझ में आता है। स्पेस मतलब दो चीज़ों के बीच में स्पेस, दो चीज़ों के बीच में ब्रह्मांड बोलूँगा तो अभी आपको समझ में नहीं आएगा। कंप्यूटर में भी एक होता है, मोबाइल में भी होता है स्पेस, दो अल्फ़ाबेट के बीच में स्पेस। तो वो स्पेस का मतलब अगर आप थोड़ा डीपली समझेंगे तो ब्रह्मांड को कहते हैं। अंतरिक्ष में स्पेस शब्द का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो अपने शरीर में स्पेस, ब्रह्मांड, आकाश बढ़ाने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है भाई? यदि आप कुछ भी चीज़ को ग्रहण करना चाहते हैं तो स्पेस होना चाहिए ना अंदर, मन में, ऑरा में, आत्मा में, शरीर में। जब भी ग्रहणशीलता बढ़ानी है, जब भी रिसीविंग को बढ़ाना है, तो स्पेस चाहिए। मोबाइल में स्पेस खाली करना करो, तब नया फोटो खींच पाएंगे, नया वीडियो बना पाएंगे, है ना। तो अगर आप अपने शरीर में अधिक खाना डालना चाहते हैं, जिनको भूख नहीं लग रही है, भूख की समस्या बढ़ रही है, तो इस मुद्रा का प्रयोग करें, शरीर में स्पेस बनेगा, आप खाना ग्रहण कर पाएंगे। पढ़ाई करना चाहते हैं, ज्ञान अंदर भरना चाहते हैं, पढ़ाई से पहले आकाश मुद्रा बनाइए, इंचान कीजिए आकाश आकाश आकाश, तो आपको याद अच्छे से होगा क्योंकि आप ग्रहण अच्छा कर पाए हैं। आप कोई भी ग्रंथ, कोई भी बुक अगर आप पढ़ना चाहते हैं, जैसे कि मैं ये श्रीमद् भगवद गीता पढ़ना चाहता हूँ, इसको मैं सीखना चाहता हूँ, तो उससे पहले मैं आकाश मुद्रा को बना करके अपने शरीर में ब्रह्मांड मतलब स्पेस जगह बना लेता हूँ, अपने मन में जगह बना लेता हूँ, शरीर बुद्धि में जगह बना, ताकि मैं भगवान कृष्णा के शब्दों को ग्रहण कर सकूँ, अपने अंदर व्याप्त कर सकूँ। तो ग्रहणशीलता बढ़ाने के लिए भी आपको आकाश तत्व की आवश्यकता होगी, तो आप इस मुद्रा का प्रयोग करेंगे। और जैसा कि मैंने कहा, thyroid gland, पैराथायरॉयड ग्लैंड को ये सशक्त बनाता है, मतलब ये कहीं ना कहीं विशुद्ध चक्र को शक्तिशाली बनाता है। तो इससे आपका कम्युनिकेशन, आपकी टॉकिंग स्किल, आप में से बहुत लोग कमेंट में मुझे कहते हैं ना कि आपकी वाणी बहुत अच्छी है, आपकी बातों को सुन के ही आराम मिल जाता है। तो विशुद्धा चक्र में जब परमात्मा की कृपा होती है, भाई मुझे तो कृपा से ही प्राप्त हुई है, मैं बता रहा हूँ। आप लोगों को लगता होगा कि शायद मैंने इसके लिए कोई बहुत मेहनत की होगी, करने से ये प्राप्त होता है, लेकिन हर किसी को परमात्मा के द्वारा कोई ना कोई उपहार मिला होता है भाग्य से। मुझे ये उपहार मिला है तो, और मुझे ये भी मालूम है कि ये परमात्मा ने ये उपहार मुझे अपने लिए नहीं दिया। जैसे गुलाब को खुशबू और सुंदरता गुलाब के लिए नहीं दी गई है, संसार में खुशबू फैलाने के लिए दी गई है, है ना। सूर्य में रोशनी सूर्य के लिए नहीं बल्कि संसार को रोशन करने के लिए दी गई है। तो वैसे हर किसी के पास अपना एक उपहार होता है परमात्मा से दिया हुआ, तो वो आपके लिए नहीं होता, वो संसार में उस उपहार को फैलाने के लिए होता है। तो कहीं ना कहीं ये जब ज्ञान हमारे गुरुओं ने हमें दिया, मुझे समझाया, तब से ही ये परमात्मा ने जो उपहार दिया है उससे मैं आप लोगों को हील करने के लिए इस उपहार का प्रयोग करता हूँ। और मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझता हूँ कि परमात्मा मेरे द्वारा ये काम करा रहे हैं। तो आपकी विशुद्धा चक्र को ये मुद्रा और ये स्विच वर्ड शक्तिशाली बनाएगा। दूसरा, शरीर में लचक, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाएगा। हाँ, अगर आप कलरीपयट्टू का अभ्यास कर रहे हैं, जैसे कि अभी आजकल मैं कलरीपयट्टू का अभ्यास कर रहा हूँ, आप योग कर रहे हैं, योगासन कर रहे हैं, बेसिकली आप जिम में वर्कआउट कर रहे हैं या मार्शल आर्ट सीख रहे हैं या जो भी दौड़ना भागना, कोई भी शरीर को शक्तिशाली बनाने के लिए जो भी प्रयास कर रहे हैं, तो उसमें शरीर में लचक होनी चाहिए, हड्डियों में बल होना चाहिए, है ना। तो आप ये मुद्रा लगा करके शरीर में बल को बढ़ाते हैं। अब इसका प्रयोग कैसे करना है ये भी समझना, क्योंकि अधूरा ज्ञान बहुत खतरनाक होता है। इसका जब भी प्रयोग करेंगे बेटा तो दिन में तीन बार का प्रयोग होता है। जब भी इस साधना को हम कर रहे हैं, आकाश साधना हम कर रहे हैं, तो दिन में तीन बार करते हैं। आप पंद्रह मिनट मैक्सिमम करेंगे एक बार में, और पूरा दिन मिला के पैंतालीस मिनट से ज़्यादा नहीं करेंगे, नहीं तो ऊर्जा का क्षय होगा, क्योंकि ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए भी ऊर्जा की ही आवश्यकता होती है। खाना को पचाने के लिए भी खाना से ही मिली हुई ऊर्जा की आवश्यकता होती है, है ना। गाड़ी में पेट्रोल डलाने के लिए जाओगे तो उसी पेट्रोल को जलाकर ही जाओगे गाड़ी में पेट्रोल डलाने के लिए, राइट। इंजन को स्टार्ट करने के लिए भी फ्यूल लगता है, तब इंजन स्टार्ट होता है, फिर उस इंजन के स्टार्ट होने से फिर नई ऊर्जा बनती है। तो ऐसे ही 45 मिनट से अधिक इसका अभ्यास नहीं करेंगे। शुरुआत तीन मिनट से करो, आप छः मिनट भी कर सकते हो, लेकिन पंद्रह मिनट करना तो आप बैलेंस कर पाओगे दिन में तीन बार का। सुबह खाली पेट कर लें, दोपहर में कर लें और शाम को खाली पेट कर लें। वैसे तो खाने के बाद भी किया जा सकता है, लेकिन अनुभव मेरा ये कहता है और बाकी योगियों का कि खाने के बाद शरीर थोड़ा स्लो हो जाता है, तो खाली पेट इस अभ्यास को करना। इस अभ्यास को जब भी करेंगे पहले अपने मूलाधार चक्र और अपने विशुद्धा चक्र में अनंत सिंबल बना लेना, इंफिनिटी का सिंबल बना करके स्थापित कर देना, जैसे कि इंफिनिटी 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 या अनंत अनंत अनंत, स्थिर हो स्थिर हो स्थिर हो, अनंत अनंत अनंत, स्थिर हो स्थिर हो स्थिर हो। दोनों को स्थिर करना और फिर तीन से पंद्रह मिनट तक का आप ये अभ्यास करना। आकाश आकाश आकाश, बार बार उठाने की जरूरत नहीं है बेटा, बस इस एक्यूप्रेशर पॉइंट को दबा लिया और आकाश आकाश आकाश। तो जितने बार एक्यूप्रेशर पॉइंट पुश होता जाएगा उतने बार आपका thyroid gland स्टिमुलेट होता जाएगा। प्राणों को बढ़ाता है आपके शरीर में। आपके जब इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं, आकाश कहते हैं, तो ब्रह्मांड से प्राण उतरते हैं आपके अंदर, प्राण ऊर्जा उतरती है, तो आपकी नाड़ियों से होते हुए ये आपकी विशुद्धता में पहुंचता है। तो आपके शरीर में, आपकी आत्मा में प्राणों की क्षमता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो जितना आप प्राणमय होंगे उतने ज़्यादा आप जीवन से भरे रहेंगे, उतने ज़्यादा आनंद से भरे रहेंगे और उतनी ज़्यादा शक्ति से भरे रहेंगे। कोई भी काम करने के लिए शक्ति चाहिए होता है, उससे भरे रहेंगे। हड्डियों में कैल्शियम डिफिशियंसी कभी नहीं होगी, और जिसे है वापस कैल्शियम की मात्रा अच्छे से बढ़ जाएगी, क्योंकि फ्लेक्सिबल होने के लिए हड्डियों का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। तीसरा, आपके कानों को, कानों से जुड़ी कोई भी समस्या को ये मुद्रा बहुत हद तक क्योर करता है। हालांकि कान के लिए एक अलग मुद्रा है, शून्य मुद्रा, उस शून्य मुद्रा को हम कानों के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यदि आप ये कर रहे हैं आकाश मुद्रा, तो बाय प्रोडक्ट आपके कानों में भी शक्ति आनी शुरू होती है। ये प्राण आपके कानों के भी, किसी के भी जो प्राण, कानों में जो समस्या है, सुनाई ना देना, कानों का कम सुनना, कानों में दर्द होना, कानों में पकना गलना, जो प्रॉब्लम होती है, बैक्टीरिया इन्फेक्शन होना, उन चीज़ों को ठीक करता है। तो समझ रहे हो बेटा, आप केवल हाई वाइब्रेशन के लिए इस मुद्रा का, का प्रयोग कर रहे थे, लेकिन आपको कितनी सारी चीज़ें बाय प्रोडक्ट मिल रही है। तो योग में अब अभ्यास शुरू कर रहे हैं, ध्यान का अभ्यास कर रहे हैं। तो अब आप ध्यान करने के लिए बैठो तो ध्यान मुद्रा ना बना करके आकाश मुद्रा बनाओ, और साथ में एक साथ कई सारी चीज़ों का बेनिफिट पाओ, है ना। तो लेकिन कभी भी समाधि के लिए अभ्यास कर रहे हैं तो आकाश मुद्रा नहीं करना, ध्यान मुद्रा ही करना, या फिर बहुत सारी मुद्राएं होती है जिसके लिए हम करते हैं, तो ध्यान मुद्रा समाधि में जाने के लिए उचित है। जब आप अचेत होकर बहुत लंबे समय तक बैठना चाहते हो तो ध्यान मुद्रा ही, लेकिन सचेत होकर बैठना चाहते हैं तो आकाश मुद्रा। इसकी कुछ प्रिकॉशंस भी जान लीजिए, क्योंकि ये आपकी वाइब्रेशन को बहुत बढ़ाता है, हाई वाइब्रेशन करता है। तो जब भी इस मुद्रा का प्रयोग कर रहे हैं, जब भी इस स्विच का प्रयोग कर रहे हैं, बिल्कुल भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को अपने आसपास नहीं रखना है, थोड़ा दूर जाके करना है। बटन हो गया, मोबाइल हो गया, रेडियो हो गया, टीवी हो गया, नहीं, दूर जाओ, बालकनी में जाओ, छत में जाओ, गार्डन में जाओ, कहीं भी जाओ, दूर रहो। कम से कम चार पाँच मीटर की दूरी होनी चाहिए, मिनिमम पाँच चार मीटर की दूरी होनी चाहिए। क्योंकि आप आकाश को ही बुला रहे हैं तो छत के नीचे ना बैठे, छत के ऊपर बैठे उचित है। गार्डन में खुले जगह पे जाकर बैठ करके करें, खड़े होकर कभी नहीं करना, चलते फिरते नहीं करना है, चलती गाड़ी में बैठकर नहीं करना है, और सबसे इम्पोर्टेंट रात को नहीं करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट, जिनके में वायु तत्व बढ़ा हुआ है, जैसे घुटनों में दर्द है, वात की समस्या है, है ना, वायु तत्व को बैलेंस करने के लिए भी एक बहुत अच्छा वीडियो है मेरा, जो जिसका लिंक Description में आपको मिल जाएगा बेटा, आई बटन में भी यहाँ दिख जाएगा, पहले उसको देखना। वायु तत्व को बैलेंस करने के बाद ही आकाश में हम जाते हैं, ठीक है। धरती, वायु, आकाश, सबका एक एक वो है, देखो, धरती, जल, वायु, अग्नि और सबसे ऊपर होता है आकाश। हम्म, तो अग्नि और आकाश को तो हम मिला ही रहे, लेकिन वायु तत्व तो बढ़ा हुआ है तो आकाश को सीधा नहीं पकड़ेंगे। तो आशा करता हूँ आकाश तत्व को जगाने का ये तरीका आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते है जी।